नमस्कार दोस्तों, जम्मू कश्मीर में हड्डियां गला देने वाली ठंड शुरू हो गई। गुरुवार देर रात त्रिकुटा पर्वत पर माता vaishno devi के पास बर्फबारी और भारी बारिश हुई। माता vaishno devi मंदिर के साथ साथ भैरव घाटी के पास भी बर्फबारी देखने को मिली। मौसम में अचानक आए इस बदलाव का असर माता vaishno devi की पवित्र यात्रा पर भी पड़ा है। गुरुवार दोपहर करीब साढ़े ग्यारह बजे के बाद vaishno devi की हेलीकॉप्टर सेवा भारी बारिश और बर्फबारी के कारण बंद रही। आपको बता दें कि कटरा समेत माता vaishno devi मंदिर तक पूरे मार्ग पर बारिश का कहर देखने को मिला और इन हालातों को देखते हुए यात्रियों को सावधानी बरतने की सलाह दी गई। भारी बर्फबारी ने जहां एक ओर आम जनजीवन पर गहरा असर डाला, तो वहीं माता vaishno devi के दर्शन करने आए भक्त काफी उत्साहित दिखे। त्रिकुटा की पहाड़ियों पर बारिश और धुंध के कारण कटरा सांझी छत चौपर सेवा प्रभावित हुई। वहीं जवाहर टनल पर भारी बर्फबारी के कारण जम्मू श्रीनगर हाईवे बंद करना पड़ा। आपको बता दें कि गुरुवार रात तक इस इलाके में अभी तक छह इंच बर्फबारी हो चुकी थी। इसके साथ ही श्रीनगर लेह राष्ट्रीय राजमार्ग और मुगल रोड भी बंद कर दिए गए। इससे पहले जम्मू श्रीनगर हाईवे पर वन वे यातायात के चलते कई स्थानों पर भीषण जाम की स्थिति है। आज यानी शुक्रवार को भी भारी बारिश और बर्फबारी का सिलसिला जारी है। श्रीनगर एयरपोर्ट पर सौ से पाँच सौ मीटर तक ही विजिबिलिटी रही, जबकि उड़ानों को सुचारू रूप से चलाने के लिए हजार से बारह सौ मीटर की विजिबिलिटी होनी चाहिए। इसी के साथ आपको बता दें कि खराब मौसम के चलते जम्मू कश्मीर समेत लद्दाख में मौसम विभाग ने ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया। ऐसे में मौसम विभाग के माने तो कुछ दिनों में श्री माता vaishno devi भवन मार्ग व भैरव घाटी में भी बर्फबारी हो सकती है। इस संभावना को देखते हुए श्री माता vaishno devi श्राइन बोर्ड ने श्रद्धालुओं की सुविधा व सर्दी से बचने के लिए राहत कार्य शुरू करवाने के आदेश दिए। तो कैसे लगी हमारी ये वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही इसी तरह की जानकारी लेने के लिए जुड़े रहें Kundli Tv से।
से बर्फबारी हुई है, लोगों को बड़ी दिक्कत हो रही है और सारे रोड ही बंद है और बिजली बिजली भी नहीं है। पानी की समस्या भी बहुत है, पाइपें जाम हो चुकी है सारी और पानी भी नहीं आ रहा है।